सागर जिले के राहत गर पहुंचे प्रदेश की कैबिनेट मंतरी गोविन सिंग राजपुद ने राहत गर बाटर फॉल का काया कलप जल्द से जल्द कराने की बात कही। उन्होंने कहा कि बाटरफाल इतना सुंदर और विवस्तित बनाये जाएगा कि यह किसी भी टूरिजमें प्लेस से कम सुंदर नजर नहीं आएगा। इस दोरान उन्होंने बन अधिकारियों से बाटर फॉल काया कल्प को लेकर चर्चा की और बाटर फॉल को एकोपरेटर्न की रूप में बिक्षित करने की बात कही आज जहां हम खड़े हुएं ये बाटर फॉल है और इस बाटर फॉल में सुर्की विदान सवाब में तो बाटर फाल ही आता है लेकर सुर्की यहां राय सेन के शागर के बहुत सारे लोग जिले के और दूसरे जिलों के लोग घूमने के लिए आते हैं इसकी बिल्कुल अन्देखी की गई जब मैं विधायक था तब हमने यहां बहुत सारे काम कराए थे जनपत के माध्यम से जलापंचा अध्यच्मिन के माध्यम से मैंने बहुत सारे काम कराए लेकिन आज दुरभाग है कि हमारा बाटरफाल जीवन ही रवास्ताय पड़ा हूं आज मेरी सुरुअत है आपसे मैं सारे लोग लेकरे हां आया हूं अधिकारी हमारे साथ में बन्भअक के अधिकारी राजस और इसको सुन्दर बनाने के लिए मैं प्रियास कर रहा हूं जो भी पैसा बनेगा वो हम भी देंगे कुछ पैसा हम दूसरे भागों से लेंगे लेकिन जल्दी से जल्दी एक साल के अंदर का थमारा सोचना है कि बाटरफाल सुन्दर बने और यहां बच्चे मातरपता युवापीडी सब भूणने के लिए जरसल मंतरी अपनी विधान सभा के कई विकास कारियों के भूमी पूजन में पहुंचे थे जहां उन्होंने उमरिया शेमरा में सामुद एक भावन का भूमी पूजन किया तो वहीं रहात गर्बन पर शेत्र कारेलाय में ग्रीन इंडिया कारिक्रम के तहट बन समीतियों को शमगडी वित्रित की बीना से ब्रिच पाल राचपूत की रिपोर्ट वित्व में एक रिपोर्ट